नमस्कार दोस्तों। दोस्तों देखिए, आज मैं रूम बताने जा रहा हूँ, उसमें kitchen और bathroom अटैच है। तो इस टाइप का आप बना सकते हो यदि आप प्लान कर रहे हो तो, जो सेपरेट एक रूम में kitchen और bathroom भी हो। तो ये क्या है, जो रूम है उसका स्पेस है, ये देखिए जो चौड़ाई है वो है टेन फीट और जो इसकी लेंथ है वो है ट्वेल्व फीट। और जो आपको ये kitchen नज़र आ रहा है सामने, और ये देखिए जो kitchen के ऊपर क्या है, स्लैब है। और अब दिखाता हूँ मैं आपको जो kitchen है उसका स्पेस है साढ़े तीन फीट बाई साढ़े पाँच फीट। और जो नीचे देखिए एक स्लैब लगा रखा है ये खाना बनाने के लिए, और ऊपर जो है वो सामान रखने के लिए। और इसमें जो स्पेस है वो भी छोड़ रखा है सिंक के लिए भी, देखिए आपको नज़र आ रहा होगा जो बेस्ट पानी के लिए। और जो ऊपर नल पॉइंट लगा हुए हैं, यहाँ पे देखिए नल का जो पॉइंट है दो, एक मोटर का और एक डायरेक्ट टंकी का है। और अब मैं दिखाता हूँ आपको इसमें जो bathroom है उसका एरिया। तो ये देखिए मैंने गेट ओपन कर दिया है। अब देखिए जो ये bathroom है इसका भी काफ़ी ज़्यादा स्पेस है, यहाँ पे साढ़े तीन फीट बाई सिक्स फीट का स्पेस है इसका। ये देखिए जो लंबाई है छः फीट और चौड़ाई है साढ़े तीन फीट। और इसमें जो टाइल लगा हुआ है इस टाइप से भी आप लगा सकते हो और वेंटिलेशन भी एक लगा सकते हो, जिससे क्या है कि जो bathroom में सही रहता है वेंटिलेशन लगाना। और यहाँ पे देखिए जो विंडो भी है। और ये देखिए जो गेट के ऊपर क्या है, जो सिक्स फीट के ऊपर सात फीट का जो गेट है और उसके ऊपर क्या है एक स्लैब डाल रखा है, जिससे क्या है स्पेस मिल जाता है सामान रखने के लिए। क्योंकि रूम में क्या है स्पेस कम रहता है तो आप ऊपर भी अपना सामान रख सकते हो। तो इस टाइप का आप 1BHK बना सकते हो और यह किराएदार के लिए सबसे बेस्ट है दोस्तों। यदि आप किराएदार के लिए बनाना चाहते हो तो उसमें क्या है kitchen और bathroom भी अटैच हो जाता है, तो उसके लिए क्या एक सेपरेट बन जाता है। धन्यवाद।